नमस्कार दोस्तों, आप सभी को Subhadra Real Life में स्वागत है। आज हम पनीर शिमला मिर्च की सब्जी बनाने जा रहे हैं, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है, दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया है और दो हरी मिर्च लिया है। इन सारे चीज़ों को एक ग्राइंडर जार में डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसका स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए, टमाटर, अदरक और मिर्च का पेस्ट तैयार है। अब हम गैस में एक कढ़ाई चढ़ा दिए हैं और कढ़ाई में दो चम्मच तेल ऐड कर देंगे। तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें दो कटा हुआ शिमला मिर्च ऐड कर देंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रख के दो से तीन मिनट तक शिमला मिर्च को फ्राई कर लेंगे। देखिए, शिमला मिर्च का कलर जो है हल्का चेंज हो गया है और शिमला मिर्च जो है फ्राई हो गया है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं और इसी कढ़ाई में हम 200 ग्राम कटा हुआ पनीर ऐड कर देंगे। पनीर को हम एक से डेढ़ मिनट तक हल्का फ्राई कर लेंगे। पनीर को हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये रबड़ के जैसा हो जाएगा। देखिए, हमने पनीर को हल्का फ्राई कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। इस रेसिपी में पनीर को फ्राई करना पूरी तरीके से ऑप्शनल है। अगर आप चाहें तो फ्राई करें, नहीं तो आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं। अगर आपको सॉफ्ट पनीर पसंद है तो आप पनीर को फ्राई करने के बाद इसे हल्का गर्म पानी में भिगो के रख दें। देखिए, पनीर फ्राई करने के बाद कढ़ाई में एक चम्मच तेल बचा हुआ है और हम इसमें एक चम्मच तेल ऐड कर देंगे। तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा ऐड कर देंगे और वन पिंच हींग ऐड कर देंगे। हम गैस के फ्लेम को लो रख के मसाले को कुछ सेकंड के लिए चटकने देंगे। देखिए, मसाला चटक गया है। अब हम इसमें टमाटर, अदरक और मिर्च का जो पेस्ट मैंने पहले ही पीस के रखा था इसे ऐड कर देंगे और मिक्सर ग्राइंडर जार में थोड़ा सा पानी डालकर साफ करके ऐड कर देंगे ताकि लगा हुआ पेस्ट वेस्ट ना हो। और गैस के फ्लेम को मीडियम रख के हम पेस्ट को एक बार अच्छे से चला लेंगे। अब हम इसमें बाकी के सूखे मसाले ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड कर देंगे और साथ में स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। अब हम गैस के फ्लेम को मीडियम करके मसाले को लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे जब तक मसाले से तेल अलग ना हो।
देखिए मसाले से तेल अलग होने लग गए हैं, यानी मसाला जो है अच्छे से भून गया है। अब हम मसाले में दो बड़े चम्मच फ्रेश मलाई ऐड कर देंगे। ये घर का निकाला हुआ मलाई है। मलाई को हम मसाले के साथ दो मिनट तक भून लेंगे। मलाई ऐड करने से सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और सब्जी की ग्रेवी भी गाढ़ी हो जाती है। देखिए मलाई को हमने दो मिनट तक मसाले के साथ भून लिया है। अब हम इसमें दो कप पानी ऐड कर देंगे और ग्रेवी में एक उबाल आने का वेट करेंगे। देखिए ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब हम एक बार इसे अच्छे से चला लेंगे और इसमें फ्राई किया हुआ शिमला मिर्च और पनीर को ऐड कर देंगे। पनीर को हम एक बार ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रख के हम पनीर को पाँच मिनट तक ढककर पकाएंगे। पाँच मिनट हो गया है, सब्जी को हम चेक कर लेते हैं। देखिए सब्जी हमारा तैयार है। अब हम इसे एक बार चला लेंगे और सब्जी में हम आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कर देंगे और इसे एक मिनट के लिए चला लेंगे। देखिए कितना लाजवाब पनीर शिमला मिर्च का सब्जी बना है और कलर भी कितना अच्छा आया है। ये सब्जी को आप रोटी, पराठे, पूरी, नान, भटूरे, चावल के साथ खा सकते हैं। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। सब्जी हमारा सर्व करने के लिए रेडी है। और ये सब्जी को मैंने बिना लहसुन प्याज का ही बनाया है। इसे आप तीज त्योहार में भी बनाकर खा सकते हैं। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। दोस्तों रेसिपी कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.